हेलो दोस्तों, मैं जूलियन हूँ। मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप अपने डेस्कटॉप पीसी से अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी को कैसे अपलोड कर सकते हैं। हम जिस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रहे हैं उसका नाम है Storrito डॉट कॉम। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस सॉफ्टवेयर की सबसे अच्छी बात यह है कि आप अपने डेस्कटॉप पीसी पर अपनी इंस्टाग्राम स्टोरीज बना सकते हैं और हैशटैग, इमोजी और सभी तरह के इंस्टाग्राम स्टिकर जैसे लोकेशन स्टिकर, क्विजेज वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने अभी तक कोई ऐसा सोशल मीडिया प्लानिंग सॉफ्टवेयर या वर्क राउंड नहीं देखा है जिसमें इस तरह के फीचर्स हों। Storrito काफ़ी सोफिस्टिकेटेड है और अच्छी बात यह है कि आप इसे फ्री में ट्राई कर सकते हैं। इसके लिए बस ट्राई फॉर फ्री पर क्लिक करें, जिसके बाद आप इस स्क्रीन पर लैंड करेंगे या आप गूगल या अपने ईमेल और पासवर्ड के साथ साइन अप कर सकते हैं। इसके बाद आपको एक कंफर्मेशन ईमेल मिलेगा। बस ईमेल में लिंक पर क्लिक करें और ये आपको सीधे Storrito के डैशबोर्ड पर पहुंचा देगा। सबसे पहले आपको ये पॉपअप नजर आएगा, क्योंकि सबसे पहले हमें अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को एप्लीकेशन से कनेक्ट करना होगा ताकि Storrito आपके लिए स्टोरीज पोस्ट कर सके। ये स्टेप काफ़ी आसान है। बस अपनी लोकेशन कंफर्म करें, फिर इंस्टाग्राम का यूज़र नेम और पासवर्ड डालें और कनेक्ट पर क्लिक करें। इसके बाद आपको अपना इंस्टाग्राम अकाउंट कनेक्शन यहाँ दिखाई देगा और सीधे आपके फेसबुक अकाउंट से भी कनेक्ट होगा। आमतौर पर आप जितने भी चाहें उतने इंस्टाग्राम अकाउंट्स कनेक्ट कर सकते हैं। हालांकि फ्री प्लान में आप केवल एक अकाउंट ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अपग्रेड करते हैं तो आप हर इंस्टाग्राम अकाउंट के लिए पे कर सकते हैं और कई अकाउंट ऐड कर सकते हैं। पहला स्टेप ये है कि हम गैलरी में जाएंगे, हम अपने क्रिएटिव इस एरिया में अपलोड कर सकते हैं। आप इमेजेस या वीडियो के साथ स्टोरीज बना सकते हैं, आप जो चाहें वो कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि आप 15 सेकेंड से ज़्यादा लंबे वीडियोस पोस्ट कर सकते हैं, क्योंकि Storrito आपके लिए वीडियो को खुद ब खुद 15 सेकेंड के टुकड़ों में काट देता है। कुछ अपलोड करने के लिए आप या तो बटन पर क्लिक कर सकते हैं या अपनी इमेजेस को सीधे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं और फिर ये अपलोड हो जाएंगी। जैसे मैं इस इमेज को यहाँ पोस्ट करना चाहता हूँ, अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ और मैं इसे सीधे पोस्ट या शेड्यूल कर सकता हूँ, या फिर मैं पहले एडिट पर क्लिक करके एडिटर में जाऊँगा और फिर Storrito का एडिटर खुल जाएगा। ये एडिटर काफ़ी कूल है क्योंकि इसका लुक और फील मुझे कैनवा डॉट कॉम की याद दिलाता है, तो हमारे लिए इसका इस्तेमाल करना बहुत आसान है। लेफ्ट साइड पर आपके पास सभी तरह के इंस्टाग्राम स्टिकर्स दिए गए हैं, जैसे लिंक, स्टिकर, हैशटैग, लोकेशन वगैरह। आप बस उस पर क्लिक कर सकते हैं और फिर आप जो करना चाहते हैं उसे सीधे सीधे टाइप कर सकते हैं, जैसे सूरज, और फिर मैं इसे स्टोरी पर मूव कर सकता हूँ। मैं इसे छोटा, बड़ा या टिल्ट भी कर सकता हूँ। आप लिंक स्टिकर जैसे ज़्यादा मुश्किल स्टिकर के साथ भी ऐसा कर सकते हैं। आप लिंक को यूआरएल में टाइप कर सकते हैं और फिर इसे एक नाम दे सकते हैं। इस मामले में आप इसे Storrito नाम दे सकते हैं। लिंक ऐड करें और अब लिंक ऐड हो चुका है तो मैं वही कर सकता हूं और इसे चारों तरफ मूव कर सकता हूं। ये काफ़ी कूल है और जैसा कि शुरुआत में कहा गया ये काफ़ी यूनिक है। मुझे कोई दूसरी शेड्यूलिंग ऐप नहीं मिली है जहां आप अपने डेस्कटॉप पीसी से इंस्टाग्राम स्टिकर ऐड कर सकते हैं। कुछ के पास हैशटैग हो सकते हैं, लेकिन उनके पास क्वेश्चन, काउंटडाउन स्टिकर, क्विजेज और ये स्लाइड ओवर नहीं होगी।
यही वजह है कि Storrito डॉट कॉम बाजार में काफ़ी सोफिस्टिकेटेड और यूनिक है। इसमें आप ज़्यादा टेक्स्ट, दूसरी इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं, या आप ज़्यादा शेप और गिफ्ट ऐड कर सकते हैं और अपनी स्टोरी में ज़्यादा इमोजी ऐड कर सकते हैं। आखिर में आपकी स्टोरी का लुक और फील वैसा ही होगा जैसा कि आपने इसे अपने मोबाइल फ़ोन पर बनाया हो। ये काफ़ी कूल है। तो अपनी स्टोरी से सेटिस्फाई होने और सब कुछ डिज़ाइन करने के बाद आप सेव पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आप गैलरी में हैशटैग और लिंक स्टिकर के साथ अपनी स्टोरी देख सकते हैं। अब मैं इस पर फिर से क्लिक कर सकता हूं और पोस्ट एंड शेड्यूल पर क्लिक कर सकता हूं, या आप अपना इंस्टाग्राम अकाउंट देख सकते हैं जिससे हमने पहले ही कनेक्ट कर लिया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि जब आपका इंस्टाग्राम अकाउंट आपके फेसबुक पेज से कनेक्ट होता है तो आप उस फेसबुक पेज को भी सेलेक्ट कर सकते हैं जहां आप अपनी स्टोरी को क्रॉस पोस्ट करना चाहते हैं। जब आप यहां पर क्लिक करोगे तो Storrito ऑटोमेटिकली आपकी स्टोरी को क्रॉस पोस्ट कर देगा। जैसे कि मैं इससे इस फेसबुक पेज पर पोस्ट करना चाहता हूं। आप जब चाहें तो आपके दस हज़ार से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं तो आप एक स्वाइप अप लिंक भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम सीधे अपनी स्टोरी पोस्ट करेंगे, इसलिए पोस्ट नाउ बटन पर क्लिक करें और फिर आपकी स्टोरी आपके इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर सक्सेसफुली पोस्ट हो जाएगी। सबसे अच्छा पार्ट, अगर आप इसे अभी पोस्ट नहीं करना चाहते हैं क्योंकि आप एक सोशल मीडिया मार्केटर हैं और आप अपने वीकेंड पर काम नहीं करना चाहते, तो आप ये कर सकते हैं कि मैं इसे फॉर एग्जांपल संडे को सुबह दस बजे पोस्ट करूंगा और फिर आप जब यहाँ शेड्यूल पर क्लिक करेंगे तो Storrito रविवार को सुबह दस बजे आपके लिए स्टोरी को शेड्यूल कर देगा। या हरे रंग का चेक मार्क इंडिकेट करता है कि हमारी दूसरी स्टोरी पोस्ट हो गई है। आइए इसे चेक करते हैं। तो मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर जाता हूं, अपने ब्राउज़र को रिलोड करता हूं, फिर स्टोरी पर क्लिक करता हूं और अब मैं देख सकता हूं कि जो स्टोरी हमने अभी बनाई है वो मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट हो गई है और ये सीधे मेरे फेसबुक पेज पर भी पोस्ट हो गई है। तो अगर मैं व्यू स्टोरी पर क्लिक करता हूं तो मैं देखूंगा कि स्टोरी मेरे फेसबुक पेज पर भी पोस्ट हो गई है। ये काफ़ी कूल है और इस तरह आप अपने डेस्कटॉप, पीसी या अपनी इंस्टाग्राम और फेसबुक स्टोरीज बना सकते हैं और पोस्ट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि सॉफ्टवेयर को Storrito डॉट कॉम कहा जाता है, तो आगे बढ़े, एक नजर डालें, इसे आजमाएं, दूसरे सोशल मीडिया मार्केटर्स के साथ शेयर करें। शुक्रिया।